नमस्कार आप देख रहें लोक सेवा नियूज मैं हूँ आपके साथ रज़त त्रपाठी मैं दावल विधान सभा से निसाद पार्टी के विधायक अनिल त्रपाठी जी हमारे साथ बाचीत के लिए हैं वहां चुनाओ काफी रोमान चक रहा समाजवादी पार्टी से जैचं ने लीड किया लेकिन बाद में जब आपने लीड ऐसा किया कि आपने सब को जो है सिकस्त दे दी जीत को आप कैसे देखते हैं यह जीत हमारे छेत्र की जनता की जीत है और निशित रूप से इस बार जो महावल रहा विधान सभा चुनाओं में में हर परिवार से लोग खड नया था उस शिनाओच इनको पहुंचाना एक कठिन काम था लेकिन वहां के नौजवानों ने वहां के प्रबुद्ध लोगों ने यहां तक कि हमारी माताओं बहनों ने भी लड़ाई लड़ी और हर ब्यक्ति तक मैं आब बताओं मैं एक दिन किसी इंतेष्ठी में थरिवाले आ गये, थरिवाले आ गये, तो मुझे उसी समय प्रतीत हो गया भी चुनाओ तीन-चार दिन बाकी था, मुझे उसी समय प्रतीत हो गया कि अब मेरा चुनाओचिन हर ब्यक्ति तक पहुंच चुका है जब एक बच्चा बोल रहा है, तो ये कठिन कारे भी आसानी मत मुझे मिले 90,000 से ज्यादा मत मुले इसके पहले वो इसके कभी मत मिले थे अब तक 2017 के चुनाव में भी तो ये मेरे लिए बहुत ही ऐतिहासिक चुनाव रहा ऐतिहासिक विजे हुई मैं अपने छेतर की जनता को अपने निसात पार्टी के राष्टी अध्यक जी को अपने अमिश्या जी को और मेरे छेतर में आई थी आधिनिया इसमिती इरानी जी इन लोगों को मैं बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूं क्योंकि इन्होंने अपने भावनाओं से जो एक लहर पैदा की वहां पर आ करके जो वहां पर कारिक्रम किया जनसभाय की एक लहर पैदा क अधिया और उसी का परड़ाम हुआ कि सारी विपरीद परिश्थित्यों के बावजूद यह एतिहासिक विजय प्राप्त हुए जैसे मैं जब आप चुनाओ लड़ रहे थे तो मैं भी शेत्र में था वहीं आपका इंट्रव्यू भी हुआ था जो एक चीज मैंने नोटिस कि बहुत सारे विधानसभा जब मैंने घूमा तो जो विधानसभा प्रत्यासी थे वह आवाकावा पुरा मिंटेन करके जाते थे बड़े साधगी से आपने चुनाओ लड़ा मैंने देखा कि आप दो तीन गारी आपके साथ होते थे बहुत जादे आप सोरसराबा नहीं कर कि आम आदमी भी जो सबसे गरीब व्यक्ति हो वह भी मुझसे आसानी से मिल सके और इसलिए मैंने कभी भी इस तरह के जो आपने आबा काबा कहा इसतरह की चीजों को कभी मैंने अपने नजडीक नहीं आ दिया क्योंकि मेरा मकसद है मैं समाज सेवा में हूँ तो मेरा मकसद है कि हर आम आदमी हर व्यक्ति वो किता भी गरीब क्योंना हो वो मुझ तक आसानी से पहुंचने में कोई हिचक न करें इसलिए मैं ऐसी चीजों से परहज करता हूं और यह मेरे खून में है हम लोग कभी भी चुकि मैं ऐसे समाज से भी हूं जो इसका काम है सारे समाज के लिए हर व्यक्ति के लिए कल्यान का काम करना तो यह मेरी प्रकृति है और इसलिए मैं कभी भी और निश्चिनता इसलिए कि मुझे अपने छेत्र की जंता पर भरोसा था कि मैं यह जानता था कि जो चुनाव लड़ रहा हूं मैं मैं अकेले नहीं लड़ रहा हूं मेरे छेत्र के पचास हजार से ज्यादा लोग चुनाव लड़ रहे हैं हर मत्दाता चुनाव लड़ रहा था इसलिए मैं बहुत निश्चिन था बहुत ही आनंदित था किसी प्रकार की चिंता नहीं थी अब पांस सल विधाय करेंगे क्य क्या प्रात्मिक्ता क्या होगी है कि कि किसी भी व्यक्ति को कोई नुकसान किसी प्रकार की हानिन नहीं पहुंचाए जाएगी मेरे सबसे करीबी लोग भी अगर चाहें तो एक नहीं सैक्डों लोगों का सहयोग सेवा करा सकते हैं मुझसे लेकिन कोई मेरा सबसे करीबी भी होगा तो किसी ब्यक्ति को हानी पहुंचाने का कारिय मुझसे नहीं करा सकता और मेरा ये लक्ष है कि उस बिधानसवा छेत्र में रोजगार के मामले में चिकिस्सा के मामले में सिक्षा के मामले में विकास के मामले में जो भी कहीं कमिया हैं उनको दूर करने के लिए काम किया जाए और इसके लिए मुझे अपने पार्टी की तरफ से भी और जो प्रदेश में सरकार बन रही भारती जनता पार्टी की सरकार उस सरकार से भी बार-बार आग रही रहूँगा कि वो हमारे छेत्र में क्योंकि अभी 75 साल हो गए 75 साल से ज्यादा हो गए देश को आजाद हुए लेकिन हमारा छेत्र बहुत पिश्रा रह गया है एक तो बुरी तरीके लोग अक्सर बाहर जाते हैं बाहर जाते हैं तो परिवार से मैं देखता हूं दुरगटनाओं में बहुत सारे परिवार वह अपने नौजवानों को खो देते हैं अभी हाली में तीन दिन पहले हमारे घुरापाली गाओं का एक नौजवान था 40 साल का वह बैंगलोर में का करता था वहां पर अचानक से उसकी डेथ हो गई रोजगार के लिए गया हुआ था क्योंकि अकेला था तो उसे प्रयाप्त जो है वह मेडिकल एड नहीं मिल पाया उसकी डेथ हो गई तो अपने घरों से दूर जाकर के रोज़ी रोजगार की लोग जाते हैं अब बहुत सारी इसी घटनाएं आती रहती हैं लेकिन यदि हमारे छेत्र में ऐसे उसर बनेंगे रोजगार के वहां पर इंडस्ट्रियल डेवलिप्मेंट होगा वहां पर किसी का भी ऐसे फूट प्रोस्टिंग सन्यत्रों कर लगें जिससे कि वहां अस्थानी अस्तर पर रोजगार मिल सक हुआ हुआ है